हेलो एवरीवन, सभी को राधे राधे। कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और अभी मैं छत पे आई थी पौधों में पानी देने के लिए, और पेड़ों को देख के इतना अच्छा लगता है जब ये आ, कुछ पौधे इसमें से मेरे पास एक साल के समथिंग हो गए हैं कि एक साल उनकी उम्र है। कुछ चार महीने के भी हैं और कुछ ऐसे भी हैं जो चार पाँच साल से मेरे पास हैं। दो तीन पौधे ऐसे हैं जो दस साल से, पिछले दस साल से मेरे पास हैं। तो जब मैंने पिछले साल ये लिए थे तो मैं पौधे वाले से बोल रही थी कि भाई आप थोड़े बड़े बड़े से दो, ये तो बहुत छोटे छोटे से हैं, गार्डन बिल्कुल खाली खाली सा लग रहा था। लेकिन ये देखते ही देखते इनकी थोड़ी थोड़ी केयर करते हुए जब ये मेरे सामने बड़े हुए हैं ना, अब इन्हें देख के इतनी खुशी मिलती है। मतलब एक तरह कह सकते हैं आप, इन्हीं से मुझे पॉजिटिव वेव मिलती हैं काम करने के लिए। इन्हें बढ़ता हुआ देखना, जैसा आप अपने बच्चे को बढ़ता हुआ देख के खुश होते हैं ना, वैसा ही सेम है। किसी भी चीज़ की अगर आप केयर करने लग जाते हैं ना, तो वो आपको पॉजिटिविटी से भर देती है। यही मेरे साथ होता है। और ये एक से अनेक कब हो गए मुझे पता भी नहीं चला। एक साल में मेरा गार्डन पूरा फुल एंड फिल हो गया है पौधों से। देख सकते हैं आप, और ऊपर दोनों बाहर बाहर वाली बालकनी फुल हैं, ऊपर छत पे भी रखे हैं। और ये जो नए नए पौधे निकलते हैं ना इनमें से, ये तो एक अलग ही मतलब खुशी देते हैं। आप यकीन मानिए, जो गार्डनिंग करते हैं उन्हें पता है कि जब किसी पौधे में से नया पौधा निकलता है तो कितनी खुशी होती है। और आपको मतलब Jimmedaariyon ke Sath Sath अपना एक शौक़ भी मतलब डेवलप करना चाहिए, क्योंकि जिम्मेदारी तो हमेशा ही रहेंगी, वो कभी ख़त्म नहीं होंगी। जब से आपने मतलब होश संभाला है और जब तक आप जाएंगे तब तक जिम्मेदारी तो आपको निभानी ही है, चाहे वो माँ की हो या बेटी की हो या बहू की हो, मतलब बच्चों के प्रति हो, किसी भी रूप में मान लीजिए आप, जिम्मेदारी एक ऐसी चीज़ है जो कभी ख़त्म नहीं होती। लेकिन उसके साथ साथ आपकी जो हॉबी है, आपका जो शौक़ है, उसको पूरा करना ये एक बड़ा टास्क है। अधिकतर हम महिलाएं क्या करती हैं, जिम्मेदारियों के चक्कर में अपने शौक़ को ना, बस अपनी ही इच्छाएं को दबाती हैं कि मुझे मतलब मान लो मुझे गार्डनिंग पसंद है या कुछ और भी किसी और को जो भी काम पसंद हो उसको दारे कहाँ टाइम ही नहीं मिलता, इसके लिए टाइम ही नहीं मिलता। तो इसके लिए आप जिस चीज़ से आपको खुशी मिलती है उसके लिए भी आप थोड़ा सा समय आप निकालिए और देखिए आपकी ज़िंदगी में कितने अच्छे बदलाव होते हैं।
इस काम को मतलब अपनी हॉबी को अगर आप डेवलप करेंगे तो उससे आपके नेचर में इतना बदलाव आ जाएगा कि आप अपनी Jimmedaariyon को भी बहुत अच्छे से खुशी खुशी निभाएंगे। आपको कभी ऐसा नहीं लगेगा कि आप Jimmedaariyon के बोझ के तले दबे जा रहे हैं, मतलब मेरी खुशी के लिए तो कुछ होता ही नहीं है, मैं हमेशा जिम्मेदारी निभाती रहती हूँ। अगर आप अपना दस मिनट दिन भर में से निकाल के चौबीस घंटों में से दस मिनट भी अपने आप को देंगी अपनी खुशी के लिए, मैं ये नहीं कह रही कि आप बागीचा लगाओ, आपका कुछ भी काम हो सकता है, किताब पढ़ना या कुछ कोई टीवी शो देखना या बुनाई करना या सिलाई करना, कुछ भी ड्राइंग करना, अच्छा संगीत सुनना, कुछ भी शौक़ हो सकता है। और मैंने तो कई सारे मतलब मैं कोशिश करती हूँ कि अपने आप को बिजी रखूँ और इस काम के साथ साथ मैं अपनी Jimmedaariyon को भी बहुत अच्छे से निभाती हूँ। कोशिश करती हूँ मेरी वजह से या मेरे काम की वजह से कोई भी चीज़ डिस्टर्ब ना हो, और ऐसा होता नहीं है, मैं बिल्कुल बखूबी सब चीज़ मैनेज कर लेती हूँ। आप देख सकते हैं। और पौधों में कभी-कभी ये मान लीजिए आप टेन में से एक बार कभी पायल पानी दे देती है, नहीं तो हमेशा ये मेरा ही काम है कि मुझे ही इनमें पानी देखना है या इनको फीड करना है। जब भी फर्टिलाइज़र वगैरह देना होता है, फर्टिलाइज़र तो मतलब मैं ही देती हूँ, पायल का तो काम नहीं है वो, पायल अपने कॉलेज के काम में इतनी व्यस्त रहती है और हस्बैंड को इतना टाइम नहीं होता कि वो इन चीज़ों में टाइम दे, क्योंकि वो आते ही बहुत कम है और बेटा भी पढ़ाई में बिजी रहता है। लेकिन मेरा समय इन चीज़ों में इतना अच्छा कट जाता है ना कि मुझे कुछ और नेगेटिव सोचने का टाइम ही नहीं मिलता। और कहते हैं ना सब्र, पेशेंस, इन चीज़ों के साथ बहुत इम्पोर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि आज कहते हैं ना कि आज जन्मा है तो आज ही तो पैदल नहीं चल सकता, तो ऐसा ही है। जैसे मैंने एक साल पहले ये लगाए थे तो मुझे ऐसा लगता कब ये बड़े होंगे, कब गार्डन अच्छा दिखेगा, और अब एक साल भी कंप्लीट सही से हुआ नहीं है कुछ पौधों को, और इन्होंने मेरा घर ना इतना हरा भरा कर दिया है, देख के दिल को सुकून मिलता है। देखने वाले जो आते हैं वो सब बोलते हैं अरे वाह बहुत सुंदर कर रखा है। देखो बहुत प्यारे प्यारे गार्डन मेंटेन करके रखे हैं लोगों ने, मैं ये नहीं कहती कि मैंने कुछ अलग कर रखा है, लेकिन बस अभी मुझे इनमें बहुत काम करना है, मतलब स्टैंड बनवाने हैं या वो समय के साथ साथ होगा, क्योंकि हर चीज़ मान लो मैं एक ही साथ बहुत सारे पैसे नहीं खर्च कर सकती, हर चीज़ का एक बजट होता है तो उस पर डिपेंड करता है। डेकोरेट भी हो जाएगा एक साल में, दो साल में, लेकिन जब तक मैं जैसे मैनेज कर पा रही हूँ कोशिश करती हूँ कि उन्हें वैसे मैनेज करके रखूँ।
और आपसे बातें करते करते मैंने सारे पौधों में पानी लगा दिया है। नीचे वालों में सब में हो गया, नीचे वाली बालकनी में भी हो गया है और ऊपर वाली बालकनी में भी। और ऐसा ही मेरे यूट्यूब चैनल को लेके है। अभी न्यू न्यू स्टार्ट हुआ है तो कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि अरे अभी धीरे ग्रोथ हो रही है, धीरे ग्रोथ हो रही है, लेकिन किसी भी चीज़ की ग्रोथ धीरे धीरे ही होती है। बच्चे को भी बड़ा होने में टाइम लगता है, वैसे ही पौधे हैं, वैसे ही चैनल का काम है। तो धीरे धीरे जैसे मेरे पौधे बड़े हुए हैं ऐसे मेरा चैनल भी बड़ा हो जाएगा अगर आप सबका साथ रहा तो। देखो एक भी मिलीबग नहीं है कहीं भी, सब फिनिश हो गए हैं और न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गया। देखो, वरना मिलीबग की वजह से ना इसकी ग्रोथ भी रुक जाती है। देखो कहीं कुछ नहीं है, बिल्कुल साफ हो गया है पौधा पूरा, देख सकते हैं आप, हर सूट साफ है। और काफी हरा भी लग रहा है पहले से। और अभी ये ये वाला पौधा देखो आप, ये snake plant की वैरायटी है। और इस गमले में ना बिल्कुल जगह नहीं बची है कहीं भी इसको ग्रोथ होने की। मैंने एक लगाया था ये, और एक से देखो आप कितने वो बन गए हैं इसमें, देख सकते हैं आप, बिल्कुल जगह नहीं है। अब मुझे इनको सेपरेट करना पड़ेगा, नहीं तो ये गमला फूट जाएगा। तभी मैं इसको सेपरेट करूंगी। अभी मेरे पास गमले नहीं है, ऐसे छोटे छोटे गमले लाऊंगी तब सेपरेट करूंगी। और देखो इसी की जो साइड में से मैंने पहले भी आपको बताया, इस तरह पत्तियां निकाल के मैंने तीन चार पत्तियां निकाली थी, अब वो इसमें लगा दी थी। देखो देख रहे हैं, नज़दीक से दिखाऊं, इस पत्ती में से ये सूट निकली है, इसके बराबर में देखो नीचे यहाँ एक छोटी सी और निकल रही है। ऐसे ये वाली देखो, इस वाली पत्ती में से भी ये सूट निकल गई है और इस वाली में से पीछे से निकली है, ये दो हैं। तो ऐसे ही आप एक पौधे से अपने घर में बहुत सारे पौधे बना सकते हैं। तो देख सकते हैं आप ये कितना प्यारा सा है। जब ये नए पौधे निकलते हैं ना बड़ी खुशी होती है। तो बड़ा ही सुंदर सा मेरा तीन पौधे तैयार हो जाएंगे। ऐसे ही आप भी अगर आपके पास इस तरह की हैं तो उसके ऐसे साइड में से पकी हुई पत्तियां निकाल लें और उन्हें इसमें गाड़ दें, तो उसमें से नई सूट निकल आती हैं। तो जी मेरे गुड़हल के पौधे पर से सारे मिलीबग हट गए हैं और पौधे में नई जान पड़ गई है, नहीं तो पीला होने लगा था। और अभी मैंने जो आपको snake plant दिखाया है ये ये रखे हैं, तीन पौधे नए snake plant के भी तैयार हो गए हैं और ये जो गमला भर गया है इसमें से भी मैं पाँच छः पौधे इन्हें सेपरेट करके बना लूँगी और किसी को चाहिएंगे तो गिफ्ट भी कर दूँगी। और आजकल ना पौधे ही गिफ्ट करने का फैशन है, ग्रीनरी अगर कोई ध्यान रख सकता है तो आप बिल्कुल उसे पौधे गिफ्ट करें। और मेरे घर में तो अभी फ़िलहाल बहुत ही अच्छे पौधे हो रहे हैं, देख सकते हैं आप। बस यही है मेरी खुशी का कारण। और देखो ये वाले भी ना मैंने pattiyon से ग्रो ग्रो किए थे, ये वाले भी तीन पत्ती लगाई थी इसमें भी, एक ये उससे बना था और एक ये इधर पीछे भी है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ थोड़ा अंधेरा है। देखो ये ये सब pattiyon से ग्रो किए हुए हैं। ये पत्ती भी मैंने लगा रखी थी जब टूटी थी। इसे देखते हैं कितने दिन में इसमें से सूट निकलती है नहीं, जब निकलेगी मैं आपको अपडेट दूंगी इसकी भी। ये बड़े वाला snake plant है जो ऊपर से गिर के टूट गया था, उसका पत्ता है ये। देखो मनी प्लांट भी कितना बढ़िया हो रहा है ये वाला। इधर को रख देती हूँ इसको थोड़ा सा। देखो कितना सुंदर हो रहा है ना, गोल्डन वाला है ये। ये वाला भी बहुत सुंदर हो रहा है।
और अगर video पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको video मिलते रहें। राधे राधे।